अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए Chicken Cigars की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये Make and Freeze recipe है। आप इसको बनाकर लंबे टाइम तक फ्रीज़ भी कर सकते हैं। रमज़ान के लिए बनाएं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। चलें जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। चलें सबसे पहले हम चिकन की फिलिंग रेडी करते हैं। ये मैंने एक पाव बोनलेस चिकन लिया है। चिकन आपका बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। वन टीस्पून लेमन जूस, हाफ टी स्पून नमक, वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून कुटा हुआ ज़ीरा, वन टीस्पून लहसुन पाउडर। आप लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी, एक अंडा। अब इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। हमारी फिलिंग बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। चिकन को हमने अच्छी तरीके से ग्राइंड करना है। हमारी फिलिंग जो है बिल्कुल स्मूथ बनकर रेडी हो गई है। अब मैं इसको पाइपिंग बैग में डाल दूंगी। इससे फिलिंग करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप किसी भी प्लास्टिक की शॉपर में भी इसे डाल सकते हैं। लास्ट में मैंने इसको रबर बैंड से बंद कर लिया है। अब हम इसको साइड में रखेंगे। ये मैंने रोल पट्टी ली है, इसको मैं फोर पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। ये मैंने एक मार्क बना लिया है। अब इसी मार्क से मैं सारी शीट को कट कर लूँगी। सारी शीट्स हमारी कट हो गई हैं। चलिए अब हम chicken cigars, chicken pencil बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक शीट ली है। ये मैंने बारबेक्यू स्टिक्स ली है। तीन मैंने बारबेक्यू स्टिक ली है, उसको मैंने रबर बैंड से सिक्योर कर लिया है। अब हम इस स्टिक को इस शीट पर रोल करेंगे। लास्ट में मैं ये लई लगा दूंगी जो मैंने मैदे और पानी के साथ रेडी की थी। इसी तरह से मैं सारी ये पेंसिल्स बनाकर रेडी कर लूँगी। ये सारी स्टिक्स मैंने बनाकर रेडी कर ली है। अब मैं इसमें चिकन की फिलिंग ऐड करूँगी। ये रेसिपी बच्चों की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होती है, आपने उनको लाजमी बना कर देना है। लंच बॉक्स के लिए भी आप इसको बनाकर फ्रीज़ कर सकते हैं। रमज़ान में भी ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। आप इसको किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। चलें कुछ मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। ऑयल को आपने अच्छे से गर्म कर लेना है। ये सारी स्टिक्स मैंने इसमें डाल दी हैं। मीडियम टू लो आग पर हमें इसको फ्राई करना है। तकरीबन आठ से नौ मिनट तक हमें इसको फ्राई करना है कि चिकन भी अंदर से अच्छे से कुक हो जाए। ये आप इसका कलर देख सकते हैं, ये काफ़ी चेंज हो गया है। हमारी स्टिक्स बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गई है। आठ से नौ मिनट हो गए हैं, अंदर से चिकन भी अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब मैं ये सारी स्टिक्स निकाल दूंगी। हमारी Chicken Sticks, chicken pencil बिल्कुल रेडी हो गई है। ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनती हैं। आपने एक बार लाजमी ट्राई करना है और मेरे साथ अपना फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर शेयर करना है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।